राजस्थान के सबसे चर्चित नेताओं में शुमार डॉक्टर kirodilalmeena पिछले तीन महीने से सुर्खियों में है। प्रदेश की भजनलाल सरकार में कैबिनेट मंत्री kirodilalmeena तीन महीने पहले ही मंत्री पद से इस्तीफा दे चुके हैं। चार जून को जब लोकसभा चुनाव का परिणाम आया, उसके फौरन बाद यानी पांच जून को ही मीणा ने इस्तीफा भेज दिया था, लेकिन इस्तीफे देने का खुलासा उन्होंने एक महीने बाद जुलाई में किया था। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं TheNagari News. जिसके बाद पार्टी हाईकमान के साथ उनकी बैठक हुई। दस दिन में इस्तीफे पर फैसला लेने की बात कही गई थी, लेकिन तीन महीने बीतने के बावजूद भी इस्तीफे पर कोई फैसला नहीं हुआ। आखिर BJP Kirodilalmeena का इस्तीफा मंजूर करने से क्यों डर रही है? kirodilalmeena का इस्तीफा मंजूर नहीं करने के पीछे सबसे बड़ी वजह अब आने वाले दिनों में होने वाले विधानसभा उपचुनाव है। जिन छह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, उनमें से चार विधानसभा सीटों पर अनुसूचित जाति और जनजाति के मतदाता बड़ी तादाद में है। किरोड़ी का इस्तीफा मंजूर करने पर उपचुनाव में बीजेपी को बड़ा नुकसान होना मुमकिन है। दोनों विधानसभा सीटें देवली उनियारा और दौसा में तो kirodilalmeena का बड़ा प्रभाव है। इन दोनों ही क्षेत्रों में किरोड़ीलाल के हजारों कट्टर समर्थक हैं। बीजेपी उन्हें नाराज नहीं करना चाहती। किरोड़ीलाल का इस्तीफा स्वीकार नहीं करने के पीछे बड़ी वजह यह भी है कि अगर बीजेपी ने इस्तीफा स्वीकार कर लिया तो मीणा सड़क से लेकर सदन तक सरकार को घेरने में लग जाएंगे। उनका काम करने का अंदाज दूसरे विधायकों से अलग है। वे हर मामले पर बेबाकी से अपनी राय रखते हैं। लोगों की समस्याओं के समाधान करने के लिए वे धरना प्रदर्शन और आंदोलन करते आए हैं। उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि सरकार किस पार्टी की है, वे अपनी पार्टी की सरकार के नाक में भी दम कर देते हैं। ऐसे में पार्टी उन्हें किसी भी तरीके से मनाकर रखना चाहती है। वहीं bhajanlalsharma के कैबिनेट मंत्रियों में मीणा समाज से केवल दो मंत्री हैं। ऐसे में भजनलाल सरकार और पार्टी किसी भी तरह से मीणा को नाराज नहीं करना चाहती। अब जैसे तैसे उन्हें साथ लेकर चलना बीजेपी की मजबूरी बन गई है। तो एक वजह यह भी है कि राजस्थान के हर विभाग में बैठे अधिकारियों और कर्मचारियों में कई ऐसे हैं जो किरोड़ी मीणा के कट्टर समर्थक हैं। यही वजह है कि सरकारों में होने वाले घोटालों से जुड़े गोपनीय दस्तावेज और दूसरे सबूत सबसे पहले किरोड़ीलाल के पास पहुंचते हैं। ऐसे में प्रदेश की बीजेपी सरकार भी मीणा को खुश रखना चाहती है। सरकार और पार्टी को ये डर है कि अगर वो नाराज हो गए तो सबूतों के साथ सरकार की पोल खोलना शुरू कर सकते हैं। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए TheNagari News. शुक्रिया।